हेलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो, एक नए laptop के साथ। जी हाँ, आज भी हम आपके लिए लेके आए हैं 14 जनरेशन का laptop. जी हाँ, हमने पिछली वीडियो में आपको दिखाया था HP ने 9 जनवरी को लॉन्च किया है। 9 जनवरी 2024 को 14 जनरेशन laptop लॉन्च कर दिया है अपनी omen सीरीज। जी हाँ, HP की जो gaming सीरीज है, एक सबसे premium gaming series Omen laptop, उसमें 14 जनरेशन लॉन्च कर दिया है। हमने लास्ट वीडियो अपलोड करी थी आई सेवन में 4060 ग्राफिक कार्ड के साथ, साथ में eight GB, sixteen GB RAM और 1 TB SSD. आज हम उसी का एक अपग्रेड वर्जन 4070 ग्राफिक एट जीबी DDR6 के साथ आपके लिए लेके आए हैं। ये laptop भी आई सेवन में है, सोलह जीबी रैम और 1 TB SSD, 4070 graphics, eight GB DDR6। जी हाँ, इसके अंदर और उस laptop के अंदर हम बात करेंगे तो जो मेजर फर्क है, मेजर डिफरेंस है, वो है ग्राफिक कार्ड का। तो दोस्तों, दोनों laptop हमें HP इंडिया ने दिए थे। वो जिस डीलर के थ्रू प्रोवाइड करे थे वो दिल्ली के अंदर करोल बाग में omen प्लेग्राउंड, जो बहुत ही प्रीमियम स्टोर है, जिसे हम कह सकते हैं one and only hybrid store है दिल्ली एनसीआर का, जहां पे आपको सारे gaminglaptop HP के सारे Victus series, Omen series as well as जो प्रीमियम, सुपर प्रीमियम क्वालिटी आती है आपकी स्पेक्टर, एनवी, ये सारे laptop आपको यहां पे मिल जाएंगे। और ऑफर्स भी, जो भी HP की ऑफर्स होगी वो यहाँ पे आपको जरूर मिलेगी। कभी भी आपने laptop लेना है, खासतौर से omen या विक्टस या स्पेक्टर, एनवी, तो आप इस स्टोर पे एक बार विजिट जरूर करिएगा। और दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे यही कहना चाहूंगा, अगर आपने Laptop Master हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। इन फ्यूचर भी हम नए नए laptop, जो भी नई नई लॉन्चिंग होगी, हम वो सब आपके लिए लेके आएंगे। हम पूरी कोशिश करेंगे हर laptop आपके लिए लेके आए, उसकी वीडियो बनाएं, उसको अनबॉक्स करें और सबका बैक पैनल ओपन करके आपको दिखाएं, क्योंकि laptop जब भी आप परचेज करने जाएं हमारी वीडियो देखें और आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, करते हैं laptop को अनबॉक्स। दोस्तों, आपको laptop ओपन करते हुए दिखाते हैं। इसमें देखिए, यहाँ तो laptop है, यहाँ एज यूजुअल आपका जिसे हम कहते हैं 280 वाट का पावर एडेप्टर राउंड पिन के साथ है। देखिए, काफी हैवी laptop है, gaminglaptop है, तो आप एक्सपेक्ट बिल्कुल भी मत करिएगा कि आपको 65 वाट का एडेप्टर मिलेगा। पावर कॉर्ड है जिसकी लेंथ आपको अच्छी दी है HP ने। यहां पे हमें मिलता है gaminglaptop omen. जी हाँ, आपको laptop ओपन करके दिखाते हैं। देखिए, ब्लैक शेडो कलर के साथ ये laptop है। अगर हम बिल्ड क्वालिटी की बात करेंगे तो बिल्ड क्वालिटी बहुत ही बेटर है। omen laptop की हमेशा बिल्ड क्वालिटी बेटर होती है।
वेट अगर हम बात करें तो जो HP ने अपने उस पर लॉन्च शो कर रखा है वो है 2.32 केजी। अगर हम बैक साइड में वेंटिलेशन की बात करेंगे तो काफी बड़ा वेंटिलेशन है। जितना भी पूरा हमारा बैक साइड में है बैक पैनल, उसमें मोर देन 50% आपका वेंटिलेशन है। डबल फैन है। laptop को ओपन करके आपको दिखाएंगे। तो अगर आप स्लीकनेस की बात करेंगे, देखिए स्लीक है laptop, gaming laptop के अकॉर्डिंग ये स्लीक ही, ही है। आप तीनों तरफ से देखेंगे, इसमें पोर्ट्स भी तीनों तरफ हैं। आपको पोर्ट्स भी इसमें बात करेंगे हम। इसकी वॉबलिंग चेक करते हैं, एक हाथ से ओपन होता है नहीं होता वो भी चेक करके देखते हैं। एक हाथ से ओपन हो जाएगा। वॉबलिंग भी हमने पहले भी जो laptop अनबॉक्स किया था उसके अंदर भी वॉबलिंग हमें नहीं देखने के लिए मिली थी। और अगर हम बिल्कुल ये रफली तरीके से भी खोलेंगे तो हमें वॉबलिंग देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर हम बिल्कुल अगर तरीके से खोलते हैं जो नॉर्मली, तो बहुत ही ना के बराबर इसके अंदर laptop में वॉबलिंग है। तो चलिए दोस्तों laptop को बूटअप करते हैं। laptop के लेफ्ट साइड में अगर आप देखते हैं तो आपको USB type A 5 Gbps signalling rate के साथ एक ही पोर्ट मिलता है और कोई भी पोर्ट नहीं है और वेंटिलेशन है। दोस्तों laptop के राइट साइड में आपको देखते हैं तो वेंटिलेशन है और आपको तीन पोर्ट दिखाई देते हैं, जिसमें से दो तो है हमारे type C 5 Gbps signalling rate के साथ, यूएसबी पावर डिलीवरी इसमें, display port 1.4, HP sleep and charge इसके अंदर आपको मिलता है और एक आपको मिलता है combo jack headphone microphone connect करने के लिए। देखिए omen laptop है, laptop के बैक साइड में भी आपको पोर्ट मिलेंगे इसके अंदर। यहाँ बैक साइड में भी आपको चार पोर्ट मिलते हैं, जिसमें से जो फर्स्ट पोर्ट अगर आप देख रहे हैं वो है हमारा चार्जिंग के लिए, laptop चार्ज करने के लिए। उसके साथ आपको मिलता है आर जे फोर्टी फाइव। जी हाँ, gaming laptop है तो आर जे फोर्टी फाइव जरूरी है। साथ में आपको मिलेगा एक H D M I 2.1 LED TV और प्रोजेक्टर कनेक्ट करने के लिए, और एक साथ में आपको मिलता है type A 5 Gbps signalling rate के साथ। दोस्तों laptop की कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं। सबसे पहले प्रोसेसर देखेंगे, core i7 processor है, one four seven double zero H X processor है। देखिए मैं आपको बता दूं, काफी व्यूअर्स के कमेंट्स आते हैं कि प्रोसेसर के आगे यू लगा होता है, एच लगा होता है। तो देखिए जितने भी नॉर्मल लैपटॉप्स आते हैं जिनमें graphics नहीं होता, 90% लैपटॉप्स में यू प्रोसेसर आते हैं और जितने भी gaming laptop हैं सब में एच प्रोसेसर होते हैं, हाई परफॉर्मेंस प्रोसेसर होते हैं। इसकी एक वीडियो बनाएंगे जिसके अंदर हम सारे प्रोसेसर का डिफरेंशिएट करके आपको बताएंगे। देखिए जिसकी बेस स्पीड मैं आपको बता दूं, बेस स्पीड इसकी 2.1 गीगाहर्ट्ज है, टर्बो बूस्ट फ्रीक्वेंसी के साथ ये laptop आता है, टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी के साथ। टर्बो बूस्ट होके इसकी फ्रीक्वेंसी आती है 5.5 गीगाहर्ट्ज। कोर इसमें 20 है, 8 परफॉर्मेंस कोर है, 12 एफिशिएंट कोर है। जो 12 एफिशिएंट कोर है उनकी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी 3.7 गीगाहर्ट्ज आपको मिलती है। कभी भी आप कोर्स की में कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा, हमेशा लेने से पहले आप कोर्स जरूर चेक करिएगा, परफॉर्मेंस कोर कितने हैं, एफिशिएंट कोर कितने हैं। ये सिर्फ intel के प्रोसेसर में होता है। अभी तक एएमडी में हमने जो भी प्रोसेसर देखे हैं सब में परफॉर्मेंस कोर ही आते हैं।
लॉजिकल प्रोसेसर की बात करेंगे तो वो 28 है और एल थ्री कैशे की बात करेंगे तो वो 33 एमबी आपको इसमें मिलती है। मेमोरी 16 जीबी, जी हाँ 16 जीबी है, D D R five fifty six hundred mega hertz, दो स्लॉट हैं, दो के दो यूज्ड है। laptop को ओपन करेंगे बैक पैनल इसका और आपको दिखाएंगे कि आप रिमूव करके अपग्रेड कर सकते हो या नहीं अपग्रेड कर सकते। डिस्क, क्योसिया की डिस्क इसमें आपको मिलती है। वन टीबी की एसएसडी जेन फोर, जी हाँ जेन फोर की कंपनी ने इसमें एसएसडी दी है वन टीबी की, जिसकी कैपेसिटी आपको मिलती है नाइन फाइव फोर जीबी। ये graphics है जो intel के अंदर इनबिल्ट होता है, यूएसडी graphics जो हमेशा शेयर्ड पे काम करता है, जो 7.9 जीबी है जिसका, और जो इसमें जो gaminglaptop इसको बनाता है वो ये है graphics Nvidia GeForce RTX 4070 eight GB D D R six, जी हाँ डेडिकेटेड इसमें एट जीबी का graphics है। अगर हम टोटल जब हम शेयर्ड मिला दें और इसको डेडिकेटेड को देखें तो 15.9 जीबी हो जाता है। लेकिन कभी भी आपकी रिक्वायरमेंट अगर टेन जीबी graphics की हो तो आप ये याद रखिएगा, आप इसको मत सोचिएगा कि ये सिक्सटीन जीबी का है, ये एट जीबी डेडिकेटेड graphics ही है, क्योंकि शेयर हम इसमें इन्वॉल्व नहीं करते हैं। दोस्तों इसकी हम एक काम करते हैं, ये भी देखते हैं हमारे जो graphics है उसकी अगर हम टीजीपी देखते हैं तो वो हमें दिखाई देती है मैक्सिमम graphics पावर टीजीपी वो है इसकी 140 वॉट की, जी हाँ 140 वॉट की है।
और दोस्तों मैं आपको ये बता दूं, अभी जो कॉन्फ़िगरेशन हम पढ़ रहे थे, जब हम कॉन्फ़िगरेशन पढ़ रहे थे, जो वॉइस आपने सुनी वो हमने इसी laptop के माइक से रिकॉर्ड करी, जिससे इस laptop के माइक की क्वालिटी भी आपको पता चल जाए। इसका डिस्प्ले बहुत ही खास है, 16.1 इंचेस का डिस्प्ले है, फुल एचडी डिस्प्ले, 165 Hz के साथ, 7 ms response time, IPS display है, micro-edge है, anti-glare है, Low Blue Light है। ब्राइटनेस की बात करें तो 300 nits ब्राइटनेस है। कलर, कलर गोमेट की बात करें 100% sRGB, स्क्रीन रेजोल्यूशन 1920 बाय 1080, बहुत कुछ है इसके डिस्प्ले में। वेब कैमरे की बात करते हैं, HP True Vision 1080p full HD camera with temporal noise reduction के साथ, integrated dual array digital microphone भी आपको इसमें मिलेगा और प्राइवेसी शटर भी आपको इस वेबकैम में मिल जाता है। कीबोर्ड देखते हैं, full size 4 zone RGB backlit keyboard, shadow black colour के साथ, 26 की रोल ओवर एंटी घोस्टिंग की टेक्नोलॉजी के साथ आपको इसका कीपैड मिलता है। तो चलिए दोस्तों 14 जनरेशन laptop omen, इसका बैक पैनल ओपन करके देखते हैं इसमें क्या-क्या चेंजेस करे हैं कंपनी ने।
तो दोस्तों laptop हमारा ओपन हो गया है। देखिए gaming laptop है तो जैसे कि अगर आप देख रहे हैं इसमें दो फैन हमें मिलते हैं, एक ग्राफिक के लिए है और एक हमारे प्रोसेसर के लिए। देखिए यहाँ पे दो रैम आपको दिखाई दे रही है, आठ आठ जीबी की DDR5 RAM, Samsung की रैम लगी हुई है। दोनों आप रिमूव कर सकते हैं, रिमूव करके आप नई रैम लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना तो आपको दो SSD के कवर दिखाई दे रहे हैं, जिसमें राइट वाली में जो ये वाली SSD है इसके नीचे तो 1 TB SSD आपकी लगी हुई है और एक पोर्ट और है जहां पे आप SSD लगा सकते हैं। अगर आप बैटरी देखेंगे तो ये बैटरी आपकी यहाँ पे देखने को मिलेगी, 83 वर्क आवर्स की बैटरी है। और अगर आप यहाँ पे देखिए फैन के नीचे हीट सिंक के नीचे आपको वाईफाई दिखाई दे रहा है, वाईफाई 6E और ब्लूटूथ 5.3 आपको यहाँ पे मिल जाएगा। दो स्पीकर लगे हुए हैं दो दो वॉट के, यहाँ पे बैटरी के दोनों तरफ दो आपको स्पीकर दिखाई दे जाएंगे। देखिए अगर हम बात करेंगे इसमें अपग्रेडेशन की, तो जैसे कि आपको पता है graphics कभी भी अपग्रेड नहीं होता है। gaming laptop है तो रैम gaming laptop में अपग्रेड हो जाती है। हर gaming laptop में हमने देखी है जिसमें रैम अपग्रेड होती है। इसमें आठ आठ जीबी की रैम लगी हुई है, आप इसको अपग्रेड कर सकते हैं। आप सोलह सोलह जीबी या बत्तीस बत्तीस जीबी की दो रैम उसमें और एड ऑन कर सकते हैं इनको रिमूव करके। लेकिन और SSD भी हमने देखा एक 1 टीबी की SSD लगी हुई है और एक स्लॉट खाली है, आप उसमें भी 1 टीबी की SSD लगा सकते हैं। यानी SSD की अपग्रेडेशन में इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दोस्तों gaming laptop है और gaming laptop पे अगर हम गेम ना खेलें तो हमारा review पूरा नहीं होगा। दोस्तों गेम खेल के इसमें देखते हैं कि क्या क्वालिटी, क्या परफॉर्मेंस आपको इसमें मिलती है।
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
तो दोस्तों आज हमने अनबॉक्स किया 14 जनरेशन laptop. जी हाँ, HP gaming Omen series में हमने जो लास्ट वीडियो अपलोड की थी वो थी WF1025tx के साथ, और जो ये laptop आज हमने अनबॉक्स किया है वो है HP Omen WF1026tx। देखिए जो दोनों में, दोनों लैपटॉप्स के अंदर मेजर डिफरेंस है वो है ग्राफिक कार्ड का। जो 1025TX है वो 4060 RTX Nvidia 8 GB DDR6 के साथ है और
आज जो हमने laptop ओपन किया है 1026TX, वो Nvidia RTX 4070 8 GB DDR6 के साथ है। बाकी मोस्टली सारी कॉन्फ़िगरेशन आपको इसमें सेम मिलती है। देखिए, अब आप सोचेंगे कंपनी ने सिर्फ एक छोटे से चेंजेस में दो laptop क्यों लॉन्च किए। देखिए, आप कंपनी सोचिए, कंपनी ने HP ने कितना सोचा कि आप अगर 4070 यूज नहीं करना चाहते या आपकी रिक्वायरमेंट नहीं है, आपकी रिक्वायरमेंट सिर्फ 4050, 4060 तक ही है, तो आप अननेसेसरी एक्स्ट्रा पेमेंट क्यों करें। इसीलिए कंपनी ने ये दो laptop लॉन्च करे। देखिए, अगर हम review की बात करेंगे तो जैसे कि हमने पहले laptop में भी बताया था कि बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो omen हमेशा बिल्ड क्वालिटी में अच्छा होता है, कोई वॉबलिंग नहीं है। आप इसमें जितने भी हाई एंड gaming करना चाहें, 4070 graphics है, कोई भी हाई एंड gaming आप इसके अंदर कर सकते हैं। आप थ्री डी designing करना चाहें, वीडियो editing करना चाहें, थ्री डी मैक्स यूज करना चाहें, जितने भी हैवी सॉफ्टवेयर आप यूज करना चाहें तो आप यूज कर सकते हैं। इस laptop में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब आप मेरे से ये मत पूछिएगा जी हम वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट यूज कर सकते हैं नहीं कर सकते। देखिए, इतने हाई graphics के साथ अब वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट तो इसके लिए बहुत ही छोटा टास्क है। प्रोग्रामिंग हो गई, coding हो गई, आप जो भी आप सोच रहे हैं, जो भी आप करना चाहते हैं वो इस laptop पे आप कर सकते हैं। जो पिछली वीडियो हमने अपलोड की थी वो थी omen WF1025TX। उसकी प्राइसिंग जो HP ने लॉन्चिंग में रखी थी 1,61,000 थी। मार्केट में आपको चार पांच हजार रुपए अप डाउन में मिल जाएगा। और ये laptop HP ने 1,81,000 में लॉन्च किया है। अगर आप ग्राफिक कार्ड के देखें का साथ देखेंगे तो इसमें जो पहले ग्राफिक कार्ड, पहले जो omen laptop था U triple zero five transcend series में, उससे काफी हैवी प्रोसेसर के साथ HP Omen ने इसे लॉन्च किया है। तो प्राइसिंग भी इसकी बहुत ही बेटर है। अभी तक इसके कंपैरेटिवली कोई मॉडल नहीं है अगर आप कंपेयर करना चाहें तो। HP इसके साथ 1 ईयर की ऑन साइट वारंटी देता है। अगर आप अपग्रेड करना चाहें तो आप अपग्रेड कर सकते हैं। एक्सटेंडेड वारंटी 2 साल जब भी आप एक्स्ट्रा लेंगे तो आप उससे प्राइस पूछ लीजिएगा। ये टाइम टू टाइम चेंजेस होते रहते हैं, HP उसके साथ ऑफर्स देता रहता है। अगर आप टूट फूट की यानी एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन भी लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। जब भी आप HP वर्ल्ड पे जाएंगे या omen प्लेग्राउंड, जी हाँ omen प्लेग्राउंड जहां से हमें ये laptop मिला है, ये यहाँ पे भी आप जब भी देखेंगे omen प्लेग्राउंड वैसे ऑल ओवर इंडिया में काफी omen प्लेग्राउंड HP ने ओपन कर दिए हैं। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो मेरे हिसाब से twenty five to thirty omen playground open हो चुके हैं ऑल ओवर इंडिया के अंदर। अगर आप omen ले रहे हैं तो आप एक बार omen प्लेग्राउंड पे जरूर जाइएगा। जैसे दिल्ली के अंदर जो ये हमें laptop मिला है, करोल बाग में omen प्लेग्राउंड, ये हाइब्रिड स्टोर भी है, यहाँ पे बाकी laptop भी मिल जाएंगे आपको, स्पेक्टर और एनवी। तो एक बार आप जरूर चेक करिएगा। अगर वारंटी अपग्रेड करानी है तो आप वहीं से HP वाले omen प्लेग्राउंड से ही कराइएगा। कभी भी थर्ड पार्टी वारंटी आप अपग्रेड मत कराइएगा। अगर आपकी वारंटी थर्ड पार्टी होती है, आपको प्रॉब्लम आएगी तो आपको 90% केसेस के अंदर इजीली वारंटी नहीं मिलती है, मिलती है तो आपको पार्ट पेमेंट करनी होती है। तो दोस्तों हमारे पास अभी दो laptop आए थे 14 जनरेशन के साथ HP से।
दोनों ही हमने अनबॉक्स कर दिया है। फ्यूचर में जो भी laptop आएंगे, नए नए जितने भी आएंगे, हम पूरी कोशिश करेंगे सबका review आपके लिए लेके आए और सबका बैक पैनल ओपन करके आपको दिखाएं। और इसीलिए दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा laptop Master चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हम जब भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। अगर पसंद आ गई हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप शेयर करना चाहेंगे तो हमें और भी अच्छा लगेगा, आप शेयर भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए laptop के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।